नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे लाभ हानि से संबंधित कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपकी परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। और इन प्रश्नों को हल करने के लिए एक बहुत ही आसान सा तरीका हम सीखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दिया, एक व्यक्ति कुछ वस्तुओं को पी प्रति दर्जन के भाव से खरीदता है तथा रुपया पी बटे आठ प्रति वस्तु के भाव से बेच देता है, उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा। यानी कि वो कह रहा है कि व्यक्ति है वो पी रुपए की प्रति दर्जन या कि एक दर्जन भाव से खरीदता है तथा पी बटे आठ यानी कि प्रति वस्तु के भाव से बेच देता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें पी रुपए में कितनी खरीदता है प्रति दर्जन, पी रुपए में एक दर्जन खरीदता है, तो यहाँ रुपया आ गया, यहाँ लिख लेते हैं वस्तु। ठीक, पी कितनी खरीदता है एक दर्जन, एक दर्जन में आपको पता है बारह होती हैं, तो सी पी कितना आ गया, सी पी आएगा पी रुपए में बारह वस्तुएं खरीदता है, भाव से खरीदता है। अब एस पी कितना बता रहा है, एस पी हो जाएगा पी बटे आठ यानी कि पी रुपए में आठ के भाव, आठ के भाव से बेच रहा है। अब देखिए हम क्या करेंगे, इनमें जो वस्तुएं हैं इनको समान कर लेते हैं, वस्तुओं को समान कर लेंगे तो हम कह सकते हैं पी रुपए में बारह बेची और पी रुपए में पी रुपए में बारह खरीदी और पी रुपए में बारह बराबर हो जाएगी, तो हम कह सकते हैं उसमें तो पी रुपए में बारह बेची। तो बराबर करने के लिए ऊपर नीचे हम उसी संख्या का गुणा कर देते हैं ऊपर नीचे। देखिए बारह का आठ में कर दिया और इस आठ का बारह में कर दिया, तो जो नया सीपी मिलेगा और एसपी मिलेगा, सीपी बराबर हो जाएगा आठ आठ पी, आठ पी में कितनी वस्तुएं खरीदेगा, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे वस्तु खरीदेगा। और एसपी हो जाएगा बारह पी, बारह पी, बारह पी में कितनी वस्तु खरीदेगा, बारह अट्ठे छियानवे। ठीक है, अब वस्तुएं बराबर हो गई तो हम कह सकते हैं कि आठ पी में जो छियानवे वस्तु खरीदता है और बारह पी में जो छियानवे वस्तुएं बेच देता है। तो वो आठ में तो खरीद रहा है और बारह में बेच रहा है उतनी ही वस्तुएं, तो लाभ कितना होगा, तो लाभ हो जाएगा, लाभ बराबर हो जाएगा आठ चार बारह चार, फोर पी का जो से लाभ हो रहा है। अब हम प्रतिशत लाभ निकालेंगे, तो देखिए प्रतिशत लाभ निकालने के लिए प्रतिशत लाभ बराबर हो जाएगा लाभ गुणा में सौ बटे क्रय मूल्य। यही होता है सूत्र प्रतिशत लाभ निकालने का। तो यहाँ आ जाएगा, देखिए लाभ कितना है फोर पी का और गुणा में सौ, और क्रय मूल्य कौन सा है सी पी, कॉस्ट प्राइस आठ पी, चार पी से दो बार ये कैंसिल हो जाएगा और दो से ये चला जाएगा पचास। कितने का लाभ हो रहा है पचास प्रतिशत का। तो आशा करता हूँ आपके प्रश्न समझ आया होगा। एक व्यक्ति ने कोई पुस्तक आठ सौ इक्यानवे में बेचकर लागत का एक बटे दस भाग लाभ कमाया, उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा। वो कह रहा है कि जो एस पी है उसका कितना दे रहा है, एस पी बराबर दे रहा है आठ सौ आठ सौ इक्यानवे रुपया। अब कह रहा है लागत का एक बटे दस, यानी कि लागत का जो एक बटे दस जो क्या लाभ कमाता है, लाभ कमाता है। तो इसमें जो दस है वो क्या हो जाएगा सी पी क्रय मूल्य, और एक जो हो जाएगा प्रॉफिट यानी कि लाभ। प्रॉफिट दस रुपये पे एक रुपया लाभ कमाता है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं एस पी और सी पी। सी पी कितना है दस है, दस रुपये पे एक रुपया लाभ कमाता है तो एस पी कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा। ठीक है, एस पी ग्यारह हो जाएगा। तो ये किसके बराबर है, ये आठ सौ इक्यानवे के बराबर है। तो इसकी तो यहाँ पर जो एस पी कितना दे रहा है, एस पी दिया है आठ सौ इक्यानवे रुपया, आठ सौ इक्यानवे बटे ग्यारह, और ये किसके है सी पी, सी पी निकालना, सी पी इसमें कितना दे रहा है दस, और एस पी दे रहा है ग्यारह, तो ग्यारह यहाँ पर सी पी कितना है दस, तो ग्यारह से इसे कैंसिल करेंगे तो ये जाएगा ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह एक ग्यारह, तो बराबर हो जाएगा इक्यासी गुणा दस बराबर आठ सौ दस रुपया। तो क्रय मूल्य कितना होगा वस्तु का आठ सौ दस रुपया। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति ने एक पुस्तक पच्चीस प्रतिशत हानि पर छः हज़ार सात सौ पचास रुपये में बेची। यदि वह इसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचता तो इसका विक्रय मूल्य क्या होता। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है, पच्चीस प्रतिशत हानि पर बेची तो ये छः हज़ार सात सौ पचास रुपये मिले इसे। अब आपको पता होगा कोई भी वस्तु बेचते हैं तो उसका जो मूल्य होता है वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। तो ये मूल्य ये किसके बराबर है, तो देखिए कोई वस्तु बेचते हैं हम तो उसका जो मूल्य होता है वो हंड्रेड परसेंट के बराबर होता है। वो कह रहा है कि पच्चीस प्रतिशत हानि, अब इसमें से अगर हम पच्चीस माइनस करेंगे तो कितना रहेगा पचहत्तर प्रतिशत, और ये पचहत्तर प्रतिशत कितने के बराबर है छः हज़ार सात सौ पचास रुपये के बराबर। और हमें निकालना क्या है लाभ, यानी कि पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचे तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा। अब वैसे पंद्रह प्रतिशत अगर लाभ पर बेचेंगे तो ये हंड्रेड परसेंट तो पहले से ही होता है क्रय मूल्य, और पंद्रह प्रतिशत अगर लाभ करेंगे तो ये हो जाएगा क्या कहते हैं एक सौ पंद्रह प्रतिशत। तो एक सौ पंद्रह प्रतिशत का जो मूल्य हमें निकालना है और दिया कितना है पचहत्तर प्रतिशत का, तो हम यहाँ लिख सकते हैं ये कितना छः हज़ार सात सौ पचास कितने के बराबर है पचहत्तर, और इसे करना कितने के बराबर है एक सौ पंद्रह प्रतिशत के। काट देते हैं इसको, इससे काटेंगे पच्चीस, पचहत्तर से काटेंगे पच्चीस तिया पचहत्तर हो जाएगा, पचहत्तर दूनी पचास, एक सौ पचहत्तर रह गया, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, शून्य की शून्य, तीन से फिर काट दो, तीन नौ सत्ताईस, जीरो नब्बे। अब ये बराबर कर लेंगे नब्बे गुणा एक सौ पंद्रह, अब इसका मान क्या हो जाएगा, तो इनका गुणा करेंगे तो ये आपस में हमें मिल जाएगा दस हज़ार तीन सौ पचास। तो ये क्या हो गया विक्रय मूल्य, वस्तु का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा अगर उसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे दस हज़ार तीन सौ पचास रुपये।